हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम दुर्गेश है और आप देख रहे हैं learn code with Durgesh YouTube channel. और आज हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं JSP implicit objects. और फ्रेंड्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है JSP implicit objects, क्योंकि आपको पता ही है जेएसपी ही एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर हम जावा एडवांस की बात करें, अगर हम एंटरप्राइज लेवल एप्लीकेशंस की बात करें, क्योंकि ये जो टेक्नोलॉजी है वो बेसिक टेक्नोलॉजी है। अगर आप वेब एप्लीकेशन बनाना चाहते हो, आपने पीएचपी में अगर काम किया होगा, एएसपी डॉट नेट पर काम किया किया होगा, तो आप समझ सकते हो जेएसपी की क्या इंपॉर्टेंस है। और जेएसपी के अंदर implicit objects बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो सबसे पहले चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। सबसे पहले जानते हैं implicit objects होते क्या हैं और हमें इन्हें क्यों यूज़ करना चाहिए और क्यों पढ़ना चाहिए अच्छे से। तो अगर अब अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दिए, क्योंकि हम लोग डेली ऑसम वीडियोस लाते हैं। कभी कभी एक वीडियो लाते हैं और कभी कभी दो तीन वीडियो भी एक दिन में अपलोड कर देते हैं। तो अगर आपको प्रोग्रामिंग सीखनी है अच्छे से तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर लेटेस्ट अपडेट। और अगर आप इस सीरीज़ को एंजॉय कर रहे हैं, अभी तक एक्सेस नहीं किया तो जाके यूट्यूब पे और इस सीरीज़ को एक्सेस कर लीजिए और हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप कैसा प्रोजेक्ट एक्सपेक्ट कर रहे हैं हमसे। इसके बाद हम लोग प्रोजेक्ट ही लाने वाले। चलिए फ्रेंड्स, अब लोग अब हम लोग इस इस वीडियो में बात करते हैं JSP implicit objects क्या होते हैं और हमें वो ऑब्जेक्ट्स कैसे मिलेंगे, हम उनका फ़ायदा कैसे उठा पाएंगे। तो फ्रेंड्स implicit object क्या होते हैं ये जानते हैं। तो implicit object JSP के अंदर ऐसे ऑब्जेक्ट्स हैं, ऐसे ऐसी वैल्यूज़ हैं, ऐसे ऑब्जेक्ट्स हैं जो आपको क्रिएट नहीं करने पड़ते। आप पूरे जेएसपी के पेज में कहीं भी implicit objects को डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स मैं आपको बता रहा हूं कि आपने ये सारे ऑब्जेक्ट्स पहले से पढ़ रखे हैं servlet में, जैसे servlet request का ऑब्जेक्ट, servlet response का ऑब्जेक्ट, pageContext का ऑब्जेक्ट, servlet config का ऑब्जेक्ट, ये सारी चीज़ें आप पढ़ के रखे हो। यही सारे ऑब्जेक्ट्स आपको servlet में यूज़ करने से पहले आपको फेच करना पड़ता था, बट जेएसपी में ये सारे ऑब्जेक्ट्स किसी न किसी एक स्पेसिफिक वेरिएबल में क्या किए गए हैं, प्रोवाइड कर दिए गए हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको एक एग्जांपल लेकर समझाता हूँ। सपोज मेरे पास अगर हमें जावा में servlet में हमें कुछ प्रिंट करना होता था तो हम लोग को हम लोग को क्या करना होता था, सबसे पहले हमें एक वेरिएबल डिक्लेयर करना पड़ता था प्रिंट राइटर, और फिर वेरिएबल का हम लोग इस वाले वेरिएबल का हम लोग को एक नाम सोचना पड़ता था, तो हम लोग ने आउट सोच लिया। फिर हम लोग क्या करते थे, हम लोग response की हेल्प से गेट राइटर को गेट राइटर मेथड को कॉल करते थे और ये क्या करता था, मेथड हमें रेफरेंस ऑब्जेक्ट दे देता था आउट में। अब हम आउट को क्या कर सकते थे, यूज़ कर सकते थे क्या करने के लिए, प्रिंट करने के लिए, ये सारा काम करने के लिए। That means printing वगैरह करने के लिए ब्राउजर पे हम लोग ऐसे करके पहले वेरिएबल ऑब्जेक्ट को निकालते थे, उसके बाद यूज़ करते थे। बट अगर आप जेएसपी यूज़ कर रहे हो तो आपको सिंपली JSP use करने के लिए आपको टैग लगाना पड़ेगा और मैंने यूज़ कर लिया स्क्रिप्टेड टैग। और अगर आपको यहाँ पे कुछ प्रिंट करना है, क्योंकि आप JSP यूज़ कर रहे हो तो कुछ इसका फ़ायदा है। क्या फ़ायदा है कि आपको ये जो आउट वाला वेरिएबल है ना, पहले अभी आप फेच कर रहे थे servlet में, अब ये जो वेरिएबल है ये डायरेक्ट आपको मिल गया। और आप देख लीजिए यहाँ पे जैसे ही आपने आउट लिखा ना, ये क्या हुआ, उसके सारे फंक्शंस क्या हो गए यहाँ पे आ गए, सारे मेथड यहाँ पे शो हो रहे हैं। आप इसमें से कोई भी यूज़ कर सकते हो, आप ये यूज़ कर सकते हो, यहाँ पे कोई वेरिएबल दे सकते हो, this is my implicit object. तो आप ऐसे करके क्या कर सकते हो, आउट वेरिएबल यूज़ कर सकते हो। और आउट के अंदर रखा क्या होगा आपका print writer, that means J S P के अंदर अगर आप यूज़ कर रहे हो तो JSP राइटर का ऑब्जेक्ट जो ब्राउजर पे प्रिंट करने के लिए, that means response को जनरेट करने के लिए, तो आउट यूज़ कर सकते हो। That means out एक implicit object है और आउट ही यूज़ करना है, आप यहाँ पे कुछ और नहीं यूज़ कर सकते क्योंकि जावा वालों ने यहाँ पे क्या कर दिया, आउट को फिक्स कर दिया। तो जब भी आपको प्रिंट करना हो JSP के अंदर तो आउट वेरिएबल यूज़ करिए। आउट मीन्स implicit object है आउट का। जिस तरह आउट implicit object है वैसे ही अगर आपको H T T P servlet request कोई डेटा फेच करना होगा तो आप रिक्वेस्ट वेरिएबल डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं विदाउट गेटिंग, बिना गेट किए हुए यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे इसके सारे फंक्शंस यूज़ कर सकते हैं आप, गेट कुकीज़ कर सकते हैं, कुकी निकाल सकते हैं, डिस्पैचर निकाल सकते हैं, सेशन निकाल सकते हैं, सारी चीज़ निकाल सकते हैं। That means इस गेट को आप डायरेक्ट यूज़ कर सकते हो क्या करने के लिए, रिक्वेस्ट को प्रोसेस करने के लिए। और ये जो रिक्वेस्ट है वो है हमारा H T T P servlet request का ऑब्जेक्ट जो कि इम्प्लिसिटली मिला हुआ है किस वेरिएबल में, रिक्वेस्ट वाले वेरिएबल में। तो दो यहाँ पे ऑब्जेक्ट हम लोगों ने डिस्कस कर लिए हैं, एक आउट प्रिंट करने के लिए और एक रिक्वेस्ट है जो H T T P servlet request का ऑब्जेक्ट है, ये रिक्वेस्ट वेरिएबल में आपको मिला हुआ है। और आपको वेरिएबल का नाम नहीं चेंज करना है, सिंपली इसी वेरिएबल को यूज़ करना है। उसके बाद सिंपली जैसे request object है वैसे ही आपको एक वेरिएबल और मिला हुआ है जो है response. आप response से बहुत सारा काम कर सकते हैं, सेंड रीडायरेक्ट वगैरह, री एरर वगैरह, बहुत सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। ये servlet response का ऑब्जेक्ट है तो आपको गेट नहीं करना, servlet response सिंपली यूज़ करना है। That means तीन ऑब्जेक्ट हमको फ्री में मिले हुए हैं, इनको पूरे पेज में कहीं भी हम बिना गेट किए हुए इन्हीं वेरिएबल की हेल्प से यूज़ कर सकते हैं। अब फोर्थ की बात करते हैं तो आपको यहाँ पे एक वेरिएबल मिला हुआ है कॉन्फिग, कॉन्फिग वेरिएबल मिला हुआ है, आप कॉन्फिग यूज़ कर सकते हो। और कॉन्फिग servlet कॉन्फिग का ऑब्जेक्ट होता है, servlet कॉन्फिग का ऑब्जेक्ट होता है, ये कॉन्फिग, तो servlet कॉन्फिग का ऑब्जेक्ट होता है तो किस लिए यूज़ होगा भाई, servlet कॉन्फिग का ऑब्जेक्ट है तो पैरामीटर्स को गेट करने के लिए यूज़ हो सकता है। That means जो इस JSP पेज का ऑटो जनरेटेड servlet होगा ना, JSP पेज का एक बैकएंड में servlet बनता है, उस servlet का वो कॉन्फ़िग ऑब्जेक्ट होगा। कॉन्फ़िग मतलब वो उस सर्वलेट की इंफॉर्मेशन स्टोर कर सकता है और वो servlet स्पेसिफिक इनिशियलाइजेशन पैरामीटर्स को निकाल सकता है, ये सारा काम कर सकता है। तो सिंपली आप लोग जब कॉन्फ़िग यूज़ करना होता था servlet में तो आपको गेट servlet कॉन्फ़िग करना पड़ता था, बट JSP में अगर कभी भी आपको फ्यूचर में कॉन्फ़िग की ज़रूरत होगी तो सिंपली आप कॉन्फ़िग वेरिएबल यूज़ करके जैसे ही डॉट लगाओगे कॉन्फ़िग के सारे मेथड्स यहाँ पे यूज़ हो जाएंगे। आप उनको क्या कर सकते हो, यूज़ कर सकते हो। तो आप इनिशियलाइजेशन पैरामीटर निकाल सकते हो, servlet कॉन्टेक्स्ट निकाल सकते हो, ये सारा काम कर सकते हो कॉन्फ़िग की हेल्प से। तो सिंपली मैं इसको कमेंट करके यहाँ पे लिख देता हूँ, ये जो वेरिएबल है वो servlet कॉन्फ़िग का वेरिएबल है। अब implicit object है तो आप, मैं सिंपली आपको यही बताना चाहूँगा कि implicit object है तो मैं आपको यही सिखा रहा हूँ कि इन इन वाले इन सारे वेरिएबल्स को आपको गेट नहीं करना है, डायरेक्ट यूज़ करना है। बट शायद अगर का अगर शायद ये servlet के अंदर हम लोग होते तो इनको कहीं ना कहीं से हम लोग गेट करते फिर यूज़ करते। नेक्स्ट है वो है servlet कॉन्टेक्स्ट का ऑब्जेक्ट। Let us suppose आपको servlet कॉन्टेक्स्ट, क्योंकि let us suppose आपको servlet कॉन्टेक्स्ट इस पेज में यूज़ करना है, यहीं पे जहाँ पे कर्सर चल रहा है, तो आप आप क्या क्या कर सकते हो, रिक्वेस्ट की हेल्प से गेट गेट भी कर सकते हो। बट एक implicit object है फिफ्थ जो हमारा, वो एप्लीकेशन। जैसे ही हम एप्लीकेशन यूज करेंगे, सिंपली एप्लीकेशन का मतलब ही होता है इसके अंदर रखा हुआ है किसका ऑब्जेक्ट, servlet कॉन्टेक्स्ट का ऑब्जेक्ट, जो रिप्रेजेंट करता है हमारे पूरी एप्लीकेशन को। That means वो एक एप्लीकेशन के लिए एक ही ऑब्जेक्ट बनता है और उसको रखा गया है एप्लीकेशन वेरिएबल में। अगर आप एप्लीकेशन यूज़ करते हो तो आप क्या कर सकते हो, बहुत सारा काम कर सकते हो, क्योंकि एप्लीकेशन बारे एप्लीकेशन के बारे में, पूरे एप्लीकेशन के बारे में इंफॉर्मेशन को स्टोर करके रखा है। इससे आप application specific initialization parameters निकाल सकते हो, servlet कॉन्टेक्स्ट के अंदर जो एट्रीब्यूट्स रखे होंगे वो निकाल सकते हो और बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। आप देखो यहाँ पे इतने सारे मेथड्स हैं, वो सारा काम कर सकते हो। तो सिंपली आपको करना क्या है, आपको कोई भी वेरिएबल यूज़ नहीं करना है या कोई भी वेरिएबल आपको गेट नहीं करना है। अगर आपको servlet कॉन्टेक्स्ट यूज़ करना है तो सिंपली आप एप्लीकेशन वेरिएबल यहाँ पे यूज़ कर लीजिए। जैसे ही आप एप्लीकेशन वेरिएबल यूज़ करोगे, servlet कॉन्टेक्स्ट आप यहाँ यूज करो। तो हम लोगों ने सीख लिया है पांच implicit objects: out, request, response, config and application. The next one is if you want if you want to use session then you can directly use session variable. अगर आपको session use करना है तो आप session variable direct use कर लो, आपको get करने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे JSP ने हमको ये वेरिएबल प्रदान किया है, मतलब दिया हुआ है, हम इनको डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। Let suppose आपको चेक करना है कि सेशन जो है वो न्यू है कि नहीं है, तो सिंपली आप session dot is new check कर सकते हो और इसको सिंपली प्रिंट कर सकते हो। तो प्रिंट करने के लिए मैं इसको out dot print L N के अंदर रख लूँगा।
प्रिंट एल एन के अंदर रख दूंगा और फिर इसको बंद कर दूंगा। अगर ये नया सेशन होगा तो ये ट्रू प्रिंट कर देगा, नया सेशन नहीं होगा तो ये फॉल्स प्रिंट करेगा। अब बात आती है कि मैंने यहाँ ये मैं आपको करके क्यों दिखा रहा हूँ, मैं आपको करके दिखा रहा हूँ कि शायद अगर आप सर्वलेट यूज़ कर रहे होते तो इस सेशन वेरिएबल को यूज़ करने से पहले आपको एक लाइन और लिखनी पड़ती request डॉट गेट सेशन, और आप पहले इस सेशन में वैल्यू को फेच करते उसके बाद यूज़ करते। बट JSP में ये जो वेरिएबल है इसके अंदर जो सेशन का H T T P session का ऑब्जेक्ट रखा हुआ है वो एक इम्प्लिसिट ऑब्जेक्ट है जो आप डायरेक्ट यूज़ कर रहे हो। आपको कोई वैल्यू सेट करनी है तो आप direct session dot set attribute करके आप की दे दीजिए और वैल्यू की जगह आप कोई वैल्यू दे सकते हो, तो सेशन वाले आपके ऑब्जेक्ट में वैल्यू डायरेक्टली सेट हो जाएगी। तो आप फिर से आपको सेशन नहीं गेट करना है, सेशन गेट नहीं करना है, एट्रीब्यूट सेट करने हैं, सेशन का ऑब्जेक्ट यूज़ करना है, that means gate कर सकते हो, सेट कर सकते हो, इनवैलिडेट कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें आप डायरेक्ट यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे हमारे कंप्लीट हो गए एक दो तीन चार पाँच छः सात नहीं छः छः ऑब्जेक्ट्स कंप्लीट हो गए। अब बात करते हैं, एक ऑब्जेक्ट हमारे पास है जिसका नाम है page. तो page बहुत इतना कुछ खास ऑब्जेक्ट नहीं है, बट हाँ फिर भी इंपॉर्टेंट है। ये जो page ऑब्जेक्ट है वो हो, वो रिप्रेजेंट करता है या फिर ये होता है करंट JSP page का ऑब्जेक्ट। अब आप लोग पूछोगे कि सर ये जो page है वो जावा का कोड थोड़ी ना है, और जो ऑब्जेक्ट होता है वो जावा की क्लास का ऑब्जेक्ट होता है। तो फ्रेंड्स मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो ये page में हम कोडिंग कर रहे हैं, जब ट्रांसलेट होता है page तो ये कोड कन्वर्ट होता है जावा में ऑटो जनरेटेड servlet में। तो ये जो page जो page रेफरेंस है, ये जो वेरिएबल है, ये उसी ऑटो जनरेटेड servlet servlet का ऑब्जेक्ट है। तो सिंपली हम लोग क्या समझ सकते हैं, page जो ऑब्जेक्ट है वो ऑटो जनरेटेड जो भी servlet है उसका ऑब्जेक्ट है। That means ये रिप्रेजेंट करता है हमारे करंट page को। नेक्स्ट बात करते हैं, एक और ऑब्जेक्ट है हमारे पास जो है हमारा exception का ऑब्जेक्ट। ये बेसिकली ऑब्जेक्ट है हमारे थ्रोएबल क्लास का ऑब्जेक्ट है जो रिप्रेजेंट करता है exception को। अगर कोई exception आएगी तो उसकी डिटेल आएंगी इसी exception ऑब्जेक्ट में। तो सिंपली आप इसको प्रिंट करके exception को क्या कर सकते हो, एरर पेज पे शो कर सकते हो। तो इसमें एज सच कुछ नहीं है। एंड लास्ट बचा हमारा पेज कॉन्टेक्स्ट का ऑब्जेक्ट। लास्ट हमारा कौन सा बचा, पेज कॉन्टेक्स्ट का ऑब्जेक्ट। तो अब हम लोग बात करेंगे अपने पेज कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट के बारे में। तो मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, ये नाइन्थ implicit object है जिसको हम लोग बोलते हैं page context object, context object. और ये बेसिकली पेज कॉन्टेक्स्ट ऑब्जेक्ट होता है, वो होता है पेज कॉन्टेक्स्ट नाम का एक क्लास है, उसी क्लास का ये है हमारा object simply. अब ये ऑब्जेक्ट करता क्या है, ये क्या करेगा, ये हमारे पास जब भी हम JSP में काम करते हैं तो हमारे पास कुछ स्कोप्स होते हैं। जैसे page का स्कोप हुआ, अगर page के स्कोप में कोई वेरिएबल है तो सिर्फ उसी page पे यूज़ होगा। रिक्वेस्ट में है तो जहाँ जहाँ रिक्वेस्ट जाएगी वहाँ वहाँ वेरिएबल यूज हो पाएगा। सेशन का स्कोप होता है, एप्लीकेशन का स्कोप होता है। तो बेसिकली चार स्कोप हैं, page scope, request scope, session scope, application scope. तो आप pageContext की हेल्प से क्या कर सकते हो, इन स्कोप में वैल्यू सेट कर सकते हो। That means आप pageContext के स्कोप में कोई वैल्यू डाल सकते हो इस pageContext की हेल्प से। आप रिक्वेस्ट के अंदर रिक्वेस्ट स्कोप में कोई वैल्यू डाल सकते हो, इवन सेशन स्कोप में कोई वैल्यू डाल सकते हो, एप्लीकेशन स्कोप में वैल्यू डाल सकते हो। अब स्कोप में page page scope, request scope, session scope, application scope में वैल्यू डालेंगे क्यों? क्योंकि अगर हम एप्लीकेशन स्कोप में कोई वैल्यू डालेंगे तो हम लोग क्या कर सकते हैं, उसको पूरे एप्लीकेशन में यूज़ कर सकते हैं। सेशन स्कोप में डालेंगे तो जब तक सेशन वैलिड होगा, ऑब्जेक्ट रहेगा, तब तक हम उसको यूज़ कर सकते हैं। तो आपको अलग अलग ऑब्जेक्ट्स, जैसे सेशन में आप सेशन में वैल्यू आप सेशन की हेल्प से भी डाल सकते हो, बट pageContext के पास ऐसे एट्रीब्यूट्स और ऐसे फंक्शनलिटी अवेलेबल हैं जिसकी हेल्प से हम लोग चारों स्कोप में वैल्यू रख सकते हैं, page scope, request scope, session scope and application scope. इन सब में वैल्यूज को हम लोग स्टोर कर सकते हैं with the help of these page context variable. तो हम लोगों ने इस वीडियो में देखा नाइन implicit objects जो हमको किसी भी JSP page के अंदर डायरेक्ट मिले होते हैं। पहला हमने देखा आउट प्रिंट करने के लिए JSP राइटर का ऑब्जेक्ट है, रिक्वेस्ट, response, फिर हमने देखा config, application, servlet context का ऑब्जेक्ट है, session, page, exception and page context object. तो one two three four five six seven eight nine. तो इसको हम लोग डायरेक्ट यूज़ करेंगे बिना गेट किए हुए। तो होपफुली आपको वीडियो अच्छी लगी और आपको समझ में आएगा implicit objects क्या होते हैं। और हम लोग क्या करेंगे नेक्स्ट वीडियो से कुछ प्रैक्टिकल एग्जांपल्स और प्रोजेक्ट के बारे में कुछ सोचेंगे। प्रोजेक्ट के बारे में हम प्रोजेक्ट स्टार्ट करने से पहले, क्योंकि प्रोजेक्ट में आपको ज़रूरत पड़ेगी H T M L, C S S, JavaScript की भी और MySQL की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो हम कोशिश करेंगे सबसे पहले हम लोग एक वीडियो बनाएं जिसमें हम लोग सीखें H T M L in one video. एक ही वीडियो में हम पूरी एच टी एम एल अच्छे से सीखें जिससे सब लोग काम कर सको। और एक और वीडियो बनाएं जिसमें हम लोग MySQL भी अच्छे से सीखें, जो बेसिक ऑपरेशंस है MySQL में, इंसर्ट करना, डिलीट करना, सेलेक्ट करना, ये सारी चीज़ें सीखें। तो हम लोग कोशिश करेंगे नेक्स्ट अभी इस क्या करें, हम लोग एक एच टी एम एल का वीडियो बनाएं, एक MySQL का वीडियो बनाएं, उसके बाद हम लोग प्रोजेक्ट भी करने लगेंगे इसी चैनल पर। तो आप बने रहिए हमारे साथ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, चैनल यूज़फुल आपको लग रहा है, अगर हमारे साथ बने हुए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। Thank you for watching this video. Bye bye.